तो हेलो फ्रेंज वेल्कम बैक तो माई वाइड चैनल हेर तो फ्रेंज अगर आप यहां पर रेड्मी नोट 10 प्रो नोट 10 प्रो मेक्स के यूसर हैं तो आज मैं आपको इस वीडियो में यह बताने वाला हूं कि आपको यहां पे मीवाइ 13 एंडुए 12 का इंडिया स्टेवल कौन सी डेट तक देखने के लिए मिल सकता है और कौन से महीने तक तो यहीं बताने वाला हूं आज की इस वीडियो में क्योंकि यहां पे रेड्मी नोट 10 प्रो नोट 10 प्रो मैक्स मीवाइ 13 एंडुए 12 से रिलेटेड बहुत ही बड़ी गुड निउस निकल कर सामने आ चार्ट करने से पहले अगर आपने मेरा पे तक बाइटी चैनल सक्स्राइब नहीं किया है तो आप सब जल्दी से सक्स्राइब भी कर लिजी और शियर भी कर लेना तो चलिए फ्रेंस वीडियो को अब हम यहां पे शुरू कर लेते हैं तो मैं आपको सबसे पहले दिखा का 323 MB में यहां पर rolling out होना start हो चुका था तो यह बात होगे कि यहां पर global stable update है और एक update और आया है मैं आपको दिखा देता हूं तो यहां पर Europe stable के लिए भी Redmi Note 10 Pro, Note 10 Pro Max के लिए एक new update MIUI 13.0.3.0 का Europe stable update यहां पर release हो चुका है तो मैं आपको यहां पर एक बार उसकी पूरी information स सिखा देता हूं तो यहां पर उस फाले update के download links वो भी मेरे telegram channel पर available हो चुके है Redmi Note 10 Pro, Note 10 Pro Max के MIUI के 13.0.3.0 के Europe stable update के और इस update का size आपको यहां पर 3.1 GB का देखने के लिए मिल जाता है तो यह बात होगी Redmi Note 10 Pro, Note 10 Pro Max के लिए global stable update और Europe stable update तो यहां पर एक सेवान stable update के लिए भी update आया है MIUI 13.0.150 और यह एक तेवान stable update है तो यहां पर Redmi Note 10 Pro, Note 10 Pro Max के लिए तेवान में भी और इंडोनेशिया में भी यहां चुका है तो यहां पर इंडोनेशिया में भी 3.1 GB के size में एक update आया है Android 12 और MIUI 13.0.1.0 तो मैं आपको इसमें तेवान का भी screen shot यहां पर दिखा ज लीक हो चुका तो यहां पर MIUI 13.0.150 तेवान stable update Android 12 MIUI 13 पर Redmi Note 10 Pro, Note 10 Pro Max में इसमें हमें फरवरी मन्त का security patch यहां पर देखने के लिए मिल जाता है तो यहां पर Redmi Note 10 Pro, Note 10 Pro Max के लिए global stable, Europe stable, तेवान stable, इंडोनेशिया stable, तो यहां पर 4 reasons में Redmi Note 10 Pro, Note 10 Pro Max के लिए MIUI 13, Android 12 के stable updates release हो चुके हैं तो आपको यहां पर दिखा देता हूं, इंडिया में वो update कौन से महिने तक आपको यहां पर देखने के लिए मिल जाएगा, तो Redmi Note 10 Pro, Note 10 Pro Max, इंडिया में latest update, MIUI 12.5.10.0 का चल रहा है, तो आपको अगर चल्दी से यहां पर update चाहिए, तो आपको इस पर इस तरीके से टैप करना है, additional update features on हो जाएंगे, फिर आपको simply update की settings मुझाना है, फिर आपको receive updates early को on कर दिना है, तो receive updates early को on करने से क्या होता है, मैं आपको यहां पर इसके पूरे advantages यहां पर बता जाता हूं, तो मान लीजे कोई update केवल और केवल MI pilots के लिए ही बनाया जो नहीं करके 12345678910 जो भी number लिखा लेता है, तो वो updates केवल MI pilots के लिए ही देखने के लिए मिलता है, और अगर आपको वो update चाहिए, और अगर आपके device के लिए उस update को release किया जाएगा, और अगर आपको वो update चाहिए होता है, तो आपको यहां पर three dots हो जाकरके receive updates early को on कर द जाते हैं, तो आपको यह बस Redmi Note 10 Pro, Note 10 Pro Max के user है, तो आपके लिए MIUI 13 Android 12 इंडिया में बहुती जल्ड रिलीज होने वाला है, hopefully 10th March तक वो update आपके लिए यहां पर रिलीज हो जाएगा, क्योंकि Redmi Note 10 Pro, Note 10 Pro Max, तेवान स्टेबल, इंडोनेशिया स्टेबल, ग्लोबल स्टेबल, इन चार जगए आई चुका है, Redmi Note 10 Pro, Note 10 Pro Max के लिए, तो यही आज की वीडियो के आपके लिए, यहां पर इंडिया में, MIUI 13 Android 12 बहुती जल्ड रिडिस होने वाला है, Redmi Note 10 Pro, Note 10 Pro Max के लिए, तो अगर आपको वीडियो अच्छे लिए तो आप एक वीडियो को लाइक कर दीजे और अगर आप मेरे बड़े चैनल पहले बार आएं तो आप सब्स्ट्राइब भी कर लिजे और शियर भी कर देना तो चलिए फ्रेंज, आज के लिए बस इतना ही